नमस्कार चोटे बिजनिस के लिए फंडिंग कहां से ला है हर व्यक्ति के बिजनिस सुरुवात में छोटे ही होता है दीरे दीरे ग्रोथ करता है एक दिन बहुत बड़ा बिजनिस बन जाता है लेकिन 8% सबसे बड़ी प्रोब्लम यही है कि बिजनिस का आइडिया अच्छा ह आपके पास में बहुत ही वेरी गुड आइडिया है आप स्टाट अप करना चाहते हो आप किसी बिजनिस की सुरुवात करना चाहते हो लेकिन सबसे बड़ी प्रोब्लम आती है 90% अधिकतर जो युवा उद्दमी है युवा बिजनिस में उसके सामने सबसे बड़ी बड़ राती हैं सब्यार किसा फंडिंग कैंति हम बिजनिस तो बहुत बड़ा उपर और वह बहुत लेज़े सकते लेकिन एक चीज़ की कम से हैं तो आपको फंडिंग कहां सर्थ यूदू का चलाने होगा आज मैं आपको five different types of बताओं को कि यहां से आप फंडिंग और आप अपन आप बिजनिस शुरू कर रहे हो तो बिल्कुल आप जिरो लेल से तो कर नहीं सकते हो थोड़ी बहुत तो पुंजी आपके पास होनी चाहिए है पॉइंट के बात बतरों मैं आपको सुरुवात आप घर से करिए ये किसवात तो कॉप선 करनी होगी शुरुवात तो आपको गर्षे करनी होगी, आपको पता है, Infosys के founder नाराय मूर्ती, शुरुवात कैसे की, गर्षे की, उनकी पत्नी से उन्होंने 10,000 रुपे उदार लिये थे, Infosys कंपनी के दिए, तो शुरुवात गर्षे की, दीरे दीरे लोग जुड़ते गए, और आज Infosys कंपनी, आपको बता है, आई टी सेक्टर में भारत की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी, पहले टी सी एस हैं, सेकड इंपोसिस हैं, तो शुरुवात तो आपको गर्षे करनी होगी, आप चाहे 10,000 लो, 20,000 लो या 50,000 लो, शुरुवात गर्षे कर, फिर आप लोगों से बा पास में जो होगा, आपके पास कितनी बड़ा और कितनी अच्छा आइडिया है, आप सब को शो करोगे हमके सामने, लेकिन वो आपके उपर सुरुवात में बिल्यू नहीं करेंगे, शुरुवात में आपके ओपर इस्वास कों करेंगे, आपके दोस्त, आपके रिस्तेदा आपके दोस्तों को पता होगा, आपके रिस्तेदार को पता होगा, नहीं आए, यह नाइस परसन है, और अच्छी मेंद करता है, और इसके पास अच्छा आइडिया हो, यह वेल बिहेव परसन है, तो हरको आपके दोस्त, आपके रिस्तेदार आपके ओपर इंवेस्ट करें ज्यादा नहीं तो लाग, पचास जार, दो लाग, पांस लाग तक भी आपको देदेगे क्यों? क्योंकि आपकी केडिबिलिटी, आपकी इमानदरी, आपकी महनत और आपका अच्छा आइडिया देखकर आपको पेसा देगे इसके लिए आपको महनती होना हो पढ़ाएगा और आपका आइडिया अच्छा होना होगा तो सुरुवात सबसे पहले घर से करें, सेकंड अपने दोस्त लिष्टेदारों से फंडिंग दें सरकारी योज में गवर्मेंट बैंक आपके पास अच्छा इडिया है, मसिलिनरी खरीद नहीं है, आज कल तो गवर्मेंट कितनी युवा इद्धिम्यों की हेल्प कर रही है, आप प्रदानमंत्री मुद्रा लोन दे सकते हो, बिलकुल बिना गारंटी के आपको लोन मिलता ह आपको कोई मसिलिए खरीद नहीं है, तो आप बैंक पर पास चाहिए और प्रदानमंत्री मुद्रा लोन के अंतरगत अप्लाई करिया, आपको सिर्फ 10% पैसा देना होगा, 90% पैसा, गवर्मेंट बैंक देगी, आपको कोई भी मसिलिए या आपको कोई भी चीज खरीद न फौर्थ, एंजल इंवेस्टर, जब आपका बिजनिस थोड़ा सा चल पड़े, तो फिर आप अपना प्लान लेकर एंजल इंवेस्टर के पास जाए, एंजल इंवेस्टर कोन से होते हैं, जो बड़े-बड़े लोग होते हैं, जिनके पास में बहुत सारा पैसा होता है, त इन्जल इन्वेस्टर का वह से लोगों को पास में अच्छा कासा पैसा है वो इन्वेस्ट करना चाते हैं लेकिन वो कहां इन्वेस्ट करना चाते हैं अच्छी जगा पर उनको पता है कि हमारा पैसा जहां भी जाएगा जहां भी लगेगा अच्छा रीटन लेकर जाएगा त होना चाहिए और शुरुत में आपका आइडिया थोड़ा चलना चाहिए फिर आपको एंजल मिल जाए पिर टृब कौन होते हैं आप अपने आश पास जैसे अगर आपका विजिन फोड़ा चले आपके इह में तो आप आज अश्वा स के लोगों से भी आप फंडिंग कता कर स इंग किया करता है आम पब्लिक से पैसा उटाता तो आपको भी अगर आपका अच्छा है तो आप अधे आम पब्लिक से भी पैसा हएक तो यह फाइव डिफ्रेंट टाइप सो तरीके में आपके बताए हैं इससे आप अपने बिजनेस के लिए फड़ने के किता कर सकते हो और आप इन फीचर में ग्रोध कर सकते हो